सैलानुर-रहम licoriya ka kya Hukam है? मर्ज़ या कमज़ोरी की वजह से निकलने वाला सफ़ेद मादा नापाक है। उसके निकलने से वज़ू टूट जाता है और कपड़े पर लग जाए तो उसे पाक करना ज़रूरी होता है। जिस औरत को कभी कभी यह मर्ज़ लाहिक हो वह वज़ू करके नमाज़ पढ़ती रहे, उस पर गुस्ल लाजिम नहीं है। और अगर उस मर्ज़ की इतनी कसरत हो जाए कि किसी नमाज का पूरा वक्त इस तरह गुज़र जाए कि फ़र्ज़ नमाज भी पढ़ने का मौका न मिल पाए, तो फिर यह औरत माज़ूर के हुक्म में हो, हो जाती है। अब उसके लिए एक नमाज के पूरे वक्त में एक मर्तबा वज़ू काफ़ी होगा। सफ़ेदी निकलने से बार बार उसे वज़ू करना न पड़ेगा। और ऐसी औरत माज़ूर औरत के हक़ में ये सफ़ेदी नापाक भी न समझी जाएगी और यह हुक्म उस वक्त तक बाकी रहेगा जब तक कि हर नमाज में कम अज़ कम एक मरतबा ये उज़्र पाया जाता रहे।